प्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं वॉल पुट्टी और वेस्ट बॉटल से ये क्राफ्ट यहां मैंने कुछ प्लांटर बनाए हुए हैं और और और्गिनाइजर बनाए हुए हैं बहुत ही कम खर्चे में ये सुन्दर से प्लांट तैयार हो गए हैं तो यहां मैंने ली है प्लास्टिक की बॉटल अब हम उस पर मार्ट कर लेंगे जो भी साइज आपको रखना है इतना साइज बना सकते हैं यहां बोटल को कट करने के बाद मैंने वाल कुट्टी का डो बना कर रखा हुआ है मैं उसका यूज कर रही हूं इसको बेलेंगे और इसकी एक शीट तयार कर लेंगे बॉटल पर पानी लगाएंगे और इस शीट को बॉटल पर रख देंगे इसके एजिल अच्छे से पानी से फिनिश करेंगे इसी तरीके से हम पूरी बोटल को कवर कर देंगे इसमें किसी फैरीकॉल की जरूरत नहीं होती ये पानी से ही आराम से चिपल जाता है इसी तरीके से हम दूसरी बोटल पर काम करेंगे यहां आपको पानी का अच्छे से यूज करना है प्लास्ट में फिनिशिंग के लिए आप पानी का यूज करें और अच्छे से फिनिशिंग करें अब आप एक सेंड पेपर ले सूख जाने के बाद सेंड पेपर से इसको क्लीन करना है जब यह अच्छे से ड्राइ हो जाता है और सेंड पेपर से हम इसको क्लीन करते हैं इसकी फिनिशिंग बहुत ही नीट एंड क्लीन आती है तो अब हम यहां पर कुछ डिजाइन बनाएंगे उसके लिए यहां मास्किंग टेप का यूज कर रही हूँ यहां मैंने कुछ डिजाइन ड्रो कर लिया है और अब हम कलर करेंगे जो चाहें वो कलर कर सकते हैं जो भी चाहें वो डिजाइन ड्रो कर सकते हैं कर सकते हैं कर दो बलतों कर दो बचल कर दो अब हाक रही हूँ कर दो डाव कि यहां मैंने हैं जो अब हम मैं आप हम खो अब मैं नीचे वाले पार्ट में कलर करूंगी यहां मैंने येलो एंड प्लेक का कॉंबिनेशन दिया है बीच वाले पार्ट को मैं वाइटी छोड़ दूंगी और अब सबसे बॉटम में फिर से येलो कलर का यूज करेंगे ये देखिये ये कंप्लीट हो चुका है अब मैं दूसरे वाली बॉटल पर जो हमने मास्किंग टेप लगाई थी उसको उतारने के बाद कुछ डिजाइन टेप से बनाए है तो ये कुछ इस तरीके का डिजाइन निकल आया है यहां मेरे दोनों प्लांटर तयार हो गए हैं और मैंने यहां इसमें कुछ प्लांट लगाया है और ये देखिये कितने सुन्दर लग रहे हैं तो फ्रेंड्स आशागरती हूं कि आप सभी को ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें